Hello students, good morning to all and welcome to this channel. तो बेटा कल हमने Chapter 3 TRIGONOMETRIC FUNCTIONS की Exercise 3.1 की इंट्रोडक्शन की थी, जिसमें हमने डिग्री मेज़र, रेडियन मेज़र के बारे में पढ़ा था। I hope आपको समझ आ गया होगा। तो चलिए आज हम 3.2 Exercise की इंट्रोडक्शन करते हैं, जिसमें हम TRIGONOMETRIC FUNCTIONS के बारे में पढ़ेंगे और उनकी प्रॉपर्टीज़ क्या होते हैं, उनके बीच में रिलेशंस क्या होते हैं, वो सब कुछ पढ़ेंगे। तो TRIGONOMETRIC FUNCTIONS कितने होते हैं बेटा? 6 TRIGONOMETRIC FUNCTIONS होते हैं। Sine x, cos x, tan x, cosecant x, secant x and cot x. इनमें क्या होता है, ये तीनों के, ये वाले तीनों रेसिप्रोकल्स होते हैं। जैसे साइन एक्स कितना होता है, one upon cosecant x. Sine x की value one upon cosecant x. मान लीजिए अगर कोसिकेंट एक्स की वैल्यू 2 है तो साइन एक्स की वैल्यू कितनी होगी, वन अपॉन टू। अगर इसकी वैल्यू 3 है तो साइन एक्स की वैल्यू कितनी होगी, वन अपॉन थ्री। तो ये समझ आ गया बेटा आपको। नेक्स्ट क्या है, कोस एक्स का रेसिप्रोकल कौन सा होता है, secant x, one upon secant x इसकी वैल्यू। सिमिलरली टेन एक्स की वैल्यू कितनी होगी, वन अपॉन कोट एक्स। एक और रिलेशन होता है कि टेन एक्स की वैल्यू कितनी होती है, sine x upon cos x होता है। टेन एक्स की वैल्यू कितनी होती है, sine x upon cos x होता है। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी कि कौन सा फंक्शन किसके रेसिप्रोकल होता है। तो अब बात आ गई वैल्यूज़ की कि साइन एक्स 0 डिग्री पे कितना होता है, 30 डिग्री पे कितना होता है। ये वैल्यूज़ आपको कैसे याद करनी होगी ये मैं आपको बता देता हूँ। ये आपकी बुक में चार्ट बना हुआ है कि 0 डिग्री पे साइन इतना होता है, कॉस 0 डिग्री पे इतना होता है, पाई बाय सिक्स पे ये वाला। तो सबसे पहले देखो pi by six, pi by six कितना होता है, 30 डिग्री होता है, क्योंकि ये रेडियन में मेज़र किया हुआ है, ये डिग्री में। तो अगर आपको ये चेंज नहीं करना आता तो कल वाली वीडियो आप ज़रूर देखें, आपको समझ आ जाएगा कि ये कैसे होता है। पाई बाय फोर कितना होता है, 45 डिग्री होता है। पाई बाय थ्री सिक्सटी डिग्री होता है। पाई बाय टू नाइन्टी डिग्री होता है। ठीक है बेटा, अगर आपको ये नहीं पता तो 3.1 Exercise की इंट्रोडक्शन वाली वीडियो देखें, आपको ये पता चल जाएगा। तो ये वैल्यूज़ को याद करने की भी मैंने एक अलग से वीडियो बनाई हुई है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इस वीडियो के, तो आप वहां जाके भी चेक कर सकते हो।
एक बार आपको मैं यहाँ भी बता देता हूँ कि इसको कैसे करते हैं। पहले लिखो zero, one, two, three and four, सभी को फोर से डिवाइड कर दो, फिर इसका स्क्वायर रूट लेना है। ज़ीरो बाय फोर कितना हो गया? ज़ीरो। इसकी वैल्यू कितनी बन गई? ज़ीरो। तो यहाँ पे कितना बन गया? ज़ीरो। इसकी वैल्यू कितनी बन गई? वन बाय टू। तो यहाँ पे लिखो वन बाय टू। ये कैंसिल आउट करके two, one by root two, ये हो गया वन बाय रूट टू। यहाँ पे रूट थ्री बाई फोर का रूट कितना था? टू। यहाँ पे हो गया रूट थ्री बाई टू। तो यहाँ पे one, four by four one, one का रूट वन। तो ऐसे ये सारी वैल्यूज़ बनी है। ठीक है बेटा। सिमिलरली कोस की क्या होगी, इसके उल्ट कर लो, जैसे यहाँ पे वन लिखो, फिर ये वाली वैल्यू, फिर ये वाली, ये वाली एंड ये वाली वैल्यू। टेन क्या होगा, sine theta upon cos theta होता है। साइन थीटा, टेन थीटा की वैल्यू मैंने अभी बताई थी आपको, साइन अपॉन कोस। तो ज़ीरो अपॉन वन कितना हो गया? Zero. One by two upon root three by two, two के साथ two cancel, one by root three, one by root two upon one by root two one हो गया। Root three by two upon one by two, ये बन गया root three. One upon zero ये कितना होगा? डिफाइन नहीं होगा। वन अपॉन ज़ीरो, किसी भी नंबर को अगर हम ज़ीरो से डिवाइड करें तो वो क्या होगा? वो डिफाइन नहीं होगा। तो नेक्स्ट है बेटा, अगर बाकी तीनों की भी वैल्यूज़ हमने फाइंड करनी हो वो कैसे होगी? इसको हम इरेज कर लेते हैं और यहाँ पे इसको आगे बढ़ाते हैं। For cosecant x, cosecant x की मैंने आपको क्या बताया था कि कोसिकेंट एक्स की वैल्यू कितनी होती है? One upon sine x. Sine x के रेसिप्रोकल होती है, तो यहाँ पे ज़ीरो का रेसिप्रोकल क्या होगा? Not define. One by two का reciprocal two, root two, two by root three and one. ये वैल्यूज बन गई for cosecant x. Similarly for secant x, secant x किसके रेसिप्रोकल होता है? कोस एक्स के। तो यहाँ पे लिखो one, two by root three, root two, two, zero का रेसिप्रोकल not define.
सेम आप कोट एक्स के लिए कर सकते हो। क्या करोगे आप, टेन एक्स का रेसिप्रोकल यहाँ पे लिख दोगे। ठीक है बेटा, आपको सारी वैल्यूज समझ आ गई होगी कि किस TRIGONOMETRIC फंक्शन की वैल्यू कितने डिग्री पे कितनी होती है। ये चार्ट आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट क्या है, ये तो आपने टेंथ क्लास में भी सीखा होगा, +1 क्लास में नया क्या है, Quadrant system. Quadrant system है जो वो नया है कि कौन से क्वाड्रेंट में कौन सा फंक्शन पॉजिटिव होता है और कौन सा नेगेटिव होता है। इसका चार्ट भी आपकी बुक में बना हुआ है। देखो ये चार क्वाड्रेंट लिखे हुए हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, कि साइन एक्स फर्स्ट में पॉजिटिव होता है, सेकंड में भी पॉजिटिव होता है, थर्ड में नेगेटिव होता है, फोर्थ में नेगेटिव होता है। फिर कोस एक्स क्या है, फर्स्ट में पॉजिटिव, सेकंड में नेगेटिव, थर्ड में नेगेटिव, फोर्थ में पॉजिटिव। ऐसे ही tan x, cosecant x, secant x, इसको आप याद कैसे रखोगे? ऐसे तो याद करना बहुत डिफ़िकल्ट है। इसका मैं आपको इजी मेथड बताता हूँ। पहले हम क्या करते हैं, क्वाड्रेंट्स को ड्रॉ करते हैं। ये मान लो हमारे एक्स एंड वाई एक्सिस है, तो क्या होता है यहाँ पे फर्स्ट क्वाड्रेंट कौन सा होता है, ये वाला होता है फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये वाला सेकंड क्वाड्रेंट, यहाँ पे थर्ड क्वाड्रेंट और ये वाला फोर्थ क्वाड्रेंट। ये स्टार्ट होता है ज़ीरो डिग्री से, ज़ीरो से नाइन्टी डिग्री तक, फिर नाइन्टी से यहाँ पे वन एटी डिग्री हो जाएगा, one eighty two, zero to ninety, ninety two one eighty, one eighty two two seventy, फिर टू सेवेंटी टू यहाँ पे थ्री सिक्सटी, यहाँ पे दोबारा क्या हो जाएगा थ्री सिक्सटी। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट है ज़ीरो से लेके नाइन्टी डिग्री तक, सेकंड है ninety degree to one eighty degree, third quadrant one eighty degree to two seventy degree and fourth quadrant two seventy degree to three sixty degree. तो यहाँ पे हमने क्या करना है, एक ये याद करना है Add sugar to coffee. ठीक है बेटा, ऐड शुगर टू कॉफ़ी मतलब कॉफ़ी में मीठा डाल लो या शुगर डाल लो। ये क्या है, बस याद करने का तरीका है। इससे आपको ये चार्ट बिल्कुल अच्छे तरीके से एक सेकंड के अंदर आप बता दोगे कि टेन एक्स सेकंड में पॉजिटिव होता है, नेगेटिव होता है, कैसे होता है, या कोट एक्स क्या कितना होता है, सीकेंट एक्स कितना होता है। इसका आपको फर्स्ट फर्स्ट लेटर क्या करना होगा, याद करना होगा। जैसे यहाँ से ए उठाओ, यहाँ पे एस, यहाँ पे टी एंड यहाँ पे सी। ए का मतलब क्या हो गया, ऑल पॉजिटिव, ऑल पॉजिटिव। ये जो हमारे सिक्स रेशियोज हैं, सिक्स फंक्शंस हैं, three, four, five and six. First quadrant में सारे के सारे क्या है, पॉजिटिव है। ये देखो सारे पॉजिटिव है। तो यहाँ पे फर्स्ट क्वाड्रेंट में हमने क्या किया है, all positive. Okay, second quadrant में क्या आ गया, S. S means sine x, sine x. यहाँ पे क्या होगा, सेकंड क्वाड्रेंट में साइन एक्स क्या होगा, पॉजिटिव होगा। अब देखिए साइन एक्स अगर पॉजिटिव है, मीन साइन एक्स की वैल्यू कुछ भी पॉजिटिव है, साइन एक्स की वैल्यू मान लीजिए वन बाय टू है, तो जो कोसिकेंट एक्स है, जो कोसिकेंट एक्स है वो क्या होता है, इसी का रेसिप्रोकल होता है, तो उसकी वैल्यू कितनी होगी, टू। तो अगर साइन एक्स पॉजिटिव है तो कोसिकेंट एक्स भी क्या होगा, पॉजिटिव होगा। तो यहाँ पे क्या होगा, कोसिकेंट एक्स भी पॉजिटिव होगा। ये देखो सेकंड क्वाड्रेंट में कोसिकेंट एक्स भी पॉजिटिव है। तो सेकंड क्वाड्रेंट में साइन एक्स, यहाँ से एस से लिया, साइन एक्स एंड उसका रेसिप्रोकल क्या होगा, पॉजिटिव होगा। बाकी चारों क्या होगी, नेगेटिव, बाकी चारों इसमें नेगेटिव होगी। अब आगे बात थर्ड क्वाड्रेंट की। थर्ड क्वाड्रेंट में देखो टी है, T for tan x, tan x and इसका रेसिप्रोकल कोट एक्स, ये दोनों इसमें पॉजिटिव होंगे, बाकी चारों नेगेटिव। ये देखिए थर्ड क्वाड्रेंट में टेन एक्स पॉजिटिव है एंड कॉट एक्स पॉजिटिव है, बाकी चारों negative. Same for fourth quadrant, यहाँ पे क्या है, C, C for cos x and उसका रेसिप्रोकल सीकेंट एक्स, ये दोनों क्या हो गए, positive, cos and secant positive, बाकी चारों नेगेटिव।
आई होप आपको ये चार्ट समझ आ गया होगा कि कौन से क्वाड्रेंट में कौन सा फंक्शन पॉजिटिव होता है और कौन सा नेगेटिव होता है। आपको ये चार्ट समझ आ गया होगा। तो नेक्स्ट करते हैं हम क्वेश्चंस करते हैं एक दो, ताकि आपको अच्छे से और समझ आ जाए। क्वेश्चन क्या है, if cos x is equal to minus three point five, pen change कर लेते हैं, cos x की value minus three point five given है एंड किस क्वाड्रेंट में लाई करता है, थर्ड क्वाड्रेंट में। थर्ड क्वाड्रेंट में cos क्या होता है, नेगेटिव होता है। तो हमने क्या करना है, बाकी पांचों की वैल्यू फाइंड करनी है, यानी कि sine, tan, cot, cosecant and secant. तो देखिए यहाँ पे cos x की वैल्यू माइनस थ्री पॉइंट फाइव है, तो पहले तो इसका रेसिप्रोकल जो सीकेंट x है वो बड़े इजी वे से फाइंड हो जाएगा इतना, क्योंकि सीकेंट x इसका रेसिप्रोकल होता है, तो सीकेंट x की वैल्यू तो माइनस फाइव पॉइंट थ्री आ गई। अब हम साइन x फाइंड करते हैं। साइन x क्या होता है, हमने टेंथ क्लास में फॉर्मूला पढ़ा था, sine square x plus cos square x is equal to कितना होता है, वन होता है। तो साइन स्क्वायर एक्स की वैल्यू कितनी होगी, one minus cos square x, यानी कि वन माइनस इसका स्क्वायर कर लो नाइन पॉइंट ट्वेंटी फाइव, ये बन गया twenty five minus nine point twenty five, तो sixteen point twenty five sine square x की वैल्यू आ गई। तो साइन एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, प्लस माइनस फोर पॉइंट फाइव। तो हम यहाँ पे साइन एक्स नेगेटिव लेंगे या पॉजिटिव लेंगे, ये क्वाड्रेंट से पता चल जाएगा। थर्ड क्वाड्रेंट है, थर्ड क्वाड्रेंट में साइन एक्स क्या होता है, थर्ड क्वाड्रेंट में साइन एक्स क्या होता है, नेगेटिव होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, साइन एक्स की वैल्यू हम लेंगे माइनस फोर पॉइंट फाइव, तो ये निकल के आ गई हमारे पास साइन एक्स की वैल्यू। सीकेंट एक्स भी हमने फाइंड कर लिया था, साइन एक्स भी फाइंड हो गया। साइन एक्स फाइंड हो गया तो क्या हो गया, कोसिकेंट एक्स फाइंड हो जाएगा, क्योंकि ये इसका रेसिप्रोकल होता है। इसकी वैल्यू कितनी होगी, माइनस फोर पॉइंट फाइव होगी। ओके, तो ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया। अब टेन एक्स फाइंड कर लेते हैं। टेन एक्स की वैल्यू क्या होती है, sine x upon cos x. ये रिलेशन मैंने आपको फर्स्ट पेज पे ही बताया था। तो minus four point five divide by minus three point five कितना बन जाएगा, फोर पॉइंट थ्री।
इसकी वैल्यू हो जाएगी फोर पॉइंट थ्री। तो क्या हो गया, टेन एक्स की वैल्यू कितनी होगी, फोर पॉइंट थ्री होगी। तो अब टेन एक्स फाइंड हो गया, देन कोट एक्स भी फाइंड हो जाएगा, इसका रेसिप्रोकल होता है, इसकी वैल्यू होगी थ्री पॉइंट फोर। तो हमने क्या किया है, पांचों के पांचों की वैल्यू फाइंड कर दी। ये हो गया secant x, sine x, cosecant x, tan x and cot x. यही हमें पूछा गया था। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इसकी वैल्यू फाइंड करनी है sine of thirty one pi by three. तो हमें पता है कि जो साइन एक्स है वो टू पाई के बाद उसकी वैल्यू रिपीट होने लग जाती है, यानी कि sine of two pi plus x है जो वो कितना होगा, साइन एक्स ही होगा। ठीक है बेटा, टू पाई के बाद इसकी वैल्यू सेम आने लग जाती है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे इसको साइन ऑफ, इसको ऐसे लिख सकते हैं ten pi plus pi by three, क्योंकि ये बन गया thirty plus one thirty one pi by three. तो टू पाई के बाद जब वैल्यू सेम है तो टू पाई के मल्टीपल में भी इसकी वैल्यू सेम होगी। तो ten pi plus pi by three इसको लिखेंगे sine of pi by three. इसकी वैल्यू कितनी होती है आप टेबल से चेक कर सकते हो, रूट थ्री बाई टू। तो ये हो गया हमारा answer. Next last question, cos of minus सत्रह सौ दस डिग्री, इसकी वैल्यू भी ऐसे ही फाइंड करेंगे क्योंकि कोस भी क्या है वो टू पाई के बाद उसकी वैल्यू क्या होगी, फर्स्ट क्वाड्रेंट में दोबारा आ जाएगा तो वो वैल्यू सेम होगी। टू पाई यानी कि one eighty degree multiply by two, two pi यानी कि थ्री सिक्सटी डिग्री, तो थ्री सिक्सटी डिग्री के मल्टीपल में इसकी वैल्यू सेम आएगी। इसको फाइव से मल्टीप्लाई कर दो माइनस डिग्री, तो कोस ऑफ ये कितना बन गया अठारह सौ माइनस सत्रह सौ दस, तो कोस ऑफ नाइन्टी डिग्री कितना होता है, cos of ninety degree zero. Table से चेक कर सकते हो आप, इसकी वैल्यू ज़ीरो आंसर। तो आई होप आपको समझ आ गया होगा। ये एक्सरसाइज की इंट्रोडक्शन अगर आपको समझ आ गई है तो अभी आप इसको देखें अच्छी तरह से, उसके बाद इसके एक्सरसाइज के क्वेश्चन सॉल्व करके देखो। अगर आपको समझ आते हैं तो ठीक है, अदरवाइज़ कमेंट बॉक्स में आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो कि ये कैसे करना है सर।
तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि अगली वीडियोस की नोटिफिकेशन भी आपको मिलती रहे। तो आज के लिए बस इतना ही। कल हम इसकी लास्ट एक्सरसाइज करेंगे जिसमें सारे TRIGONOMETRIC FUNCTIONS के बारे में आपको मैं डिटेल में समझाऊंगा कि कैसे होते हैं ये, इनकी क्या वैल्यूज़ होती हैं। चलिए, thank you.